हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं wah simple, मैं आपके साथ सैयद शमशाद हुसैन। बेल्ट्रॉन की तरफ से बहुत दिनों से इंतज़ार था लोगों को यहाँ पर, चाहे वो युवक हों या फिर युवतियाँ हों, कि बेल्ट्रॉन की तरफ से अभी कोई भी अधिसूचना नहीं आ रहा है। जैसा कि आपको मालूम हो कि बिहार में जितने भी सरकारी कार्यालय हैं वहाँ पर संविदा के आधार पर जो भी जॉब या जो भी वहाँ पर जो नौकरी दिया जाता है बेल्ट्रॉन के माध्यम से ही होता है, बेल्ट्रॉन ही कराती है। जो इससे पहले बेल्ट्रॉन के बारे में जानते हैं उनको अच्छी तरह से मालूम होगा। बेल्ट्रॉन पर पूरा हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है एक साल पहले ही, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। अभी आपको बताते चलें, बेल्ट्रॉन की तरफ से एक ऑफिशियल अधिसूचना जारी कर दिया गया है। आइए जान लेते हैं पूरा विस्तार से कब से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है वो शुरू होगी और कितना शुल्क लगेगा, कौन सी कैटेगरी को कितना देना होगा, सब कुछ विस्तार से। चलिए शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं Bihar state electronics development corporation limited Beltron की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि आप इस वक्त स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। यहाँ पर एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन सूचना जारी किया गया है। तो हम आपको बताएंगे कि जो भर्ती की प्रक्रिया है वो कब से होगी, एग्ज़ाम कब होगा, फीस कितना लगेगा, सब कुछ जानेंगे विस्तार से। आइए इस नोटिफिकेशन पर चलते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप, Bihar state electronics development corporation limited programmer हेतु ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की सूचना यहाँ पर जारी की गई है। Bihar state electronics development corporation limited Beltron man power agency के माध्यम से राज्य सरकार के विभागों, कार्यालय, निकायों को मैन पावर एजेंसी के माध्यम से कंप्यूटर तकनीकी कर्मियों, प्रोग्रामर सहित की सेवा संविदा के आधार पर उपलब्ध कराई जाती है। यानी जितने भी सरकारी कार्यालय हैं बिहार में, चाहे वो ब्लॉक हो या आपको जो भी सरकारी कार्यालय हैं, वहाँ पर जो भी जो दिया जाता है संविदा के आधार पर नौकरी, उसमें बेल्ट्रॉन ही करवाती है। ठीक है, उपयुक्त अभ्यर्थियों का registration Bihar state electronics development corporation limited द्वारा कराया जाता है एवं सीबीटी आधारित दक्षता परीक्षा में सफल होने के उपरांत चयन योग्य अभ्यर्थियों की सूची पैनल निगम की मैन पावर एजेंसी को उपलब्ध करा दी जाती है। वर्तमान में बेल्ट्रॉन द्वारा प्रोग्रामर की सूची पैनल तैयार की जाती है। विभागों द्वारा अलग अलग समय में अधियाचना मांग के अनुसार इसी सूची पैनल में से चयनित सेवा प्रदाता द्वारा डेवलपमेंट आदि किया जाता है। यानी जो पैनल तैयार होता है उसमें जो सूची बनती है उसी उसी से आपको जहाँ भी ज़रूरत पड़ता है वहाँ पर आपको बेल्ट्रॉन संविदा पर नौकरी देती है। ठीक है, प्रोग्रामों के लिए अर्हताएं, शर्तें तथा आवश्यक सूचना निम्न प्रकार से है, आप देख लें। यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो निर्धारित योग्यता BTech, CS, BE, CS, MCA, BSc engineering, CS, MSc, IT है। उम्र सीमा की बात करें तो दिनांक एक आठ दो हज़ार बाईस को न्यूनतम 21 तथा अधिकतम 60 वर्ष यहाँ पर बताया गया है।
आरक्षण सभी अधियाचनाओं में राज्य सरकार की आरक्षण नीति का पालन किया जाएगा तथा रोस्टर के अनुसार अभ्यर्थियों को प्रेषित भी किया जाएगा। सेवा एवं शर्तों के बारे में आपको बता दें तो निर्धारित सेवा शर्तों के साथ अभ्यर्थी चयन सेवा प्रदाता के साथ इकरारनामा करेंगे। चयनित सेवा प्रदाता द्वारा प्रेषित अभ्यर्थी बेल्ट्रॉन से अधियाचना करने वाले कार्यालय में उनकी आवश्यकता अनुसार तथा उनके निर्देश के अर्थात बाह्य शर्तों पर कार्य करेंगे। Bihar state electronics development corporation limited में प्रोग्रामर के लिए रजिस्ट्रेशन के इच्छुक अभ्यर्थी जो हैं वो Bihar state electronics development corporation limited Beltron की website H T T P S double slash B S E D C dot Bihar dot G O V dot in पर दिनांक बारह छः दो हज़ार बाईस यानी सोमवार से उपलब्ध लिंक बारह छः दो हज़ार बाईस, ये जो बाईस है ये टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है, ये तेईस ही होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वहाँ पर जारी किया गया ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो यहाँ पर आप जान लें कि लिंक जो है वो उपलब्ध कराया जाएगा इस वाले वेबसाइट पे और आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हेतु सभी अभ्यर्थी को रजिस्ट्रेशन शुल्क के रूप में एक हज़ार रुपया देना होगा तथा केवल बिहार राज्य के स्थायी निवासी महिला, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं दिव्यांग अभ्यर्थी के लिए चालीस प्रतिशत या उससे अधिक के लिए रुपये अढ़ाई सौ दो सौ पचास रुपये देय होगा। अभ्यर्थियों को उपयुक्त परीक्षा शुल्क के अतिरिक्त विभिन्न बैंकों द्वारा निर्धारित चार्ज भी देना होगा, जिसे ऑनलाइन भुगतान के क्रम में बैंक द्वारा स्वतः बैंक चार्ज के रूप में ले लिया जाएगा। आवेदक द्वारा फोटो, हस्ताक्षर, शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र आदि अपलोड करना होगा। तो जितने भी आपका आवासीय हैं, जाति है, आय प्रमाण पत्र है, ये सब अभी से बना करके जल्दी से आप रख लीजिए, आपके काम में आने वाला है। अभ्यर्थियों की चयन परीक्षा का प्रकार सीबीटी आधारित एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस परीक्षा में होगी। इसी परीक्षा में कुल 100 वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे तथा प्रत्येक प्रश्न के लिए एक दिए अंक आपको दिए जाएंगे, जिसमें नेगेटिव मार्क्स का प्रावधान नहीं होगा। दक्षता परीक्षा आईजीएनओयू के एमसीए सिलेबस के आधार पर होगी। चयनित जो हेतु कट ऑफ मार्क निर्धारित किया जाएगा, जिसमें बिहार के अस्थायी निवासी महिला, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति को 10 प्रतिशत तथा दिव्यांग अभ्यर्थियों को 15 प्रतिशत की अधिमानना दी जाएगी। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पूरे भुगतान के साथ करने की अंतिम तिथि सत्ताईस छः दो हज़ार तेईस को है। एक बार फिर से आप सुन लें, यहाँ पर जो अंतिम तिथि है ऑनलाइन भुगतान करने की, उसका डेट निर्धारित किया गया है सत्ताईस छः दो हज़ार तेईस। ठीक है, तो आप तैयार हो जाएं। बेल्ट्रॉन अब बहुत जल्द यहाँ पर 12 तारीख से जो है आपका यहाँ पर प्रोग्रामर हेतु जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की सूचना है उसको जारी कर दिया है। ये है बेल्ट्रॉन की ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर आप प्रोग्रामर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके इसको डाउनलोड करके आप खुद भी पढ़ सकते हैं, अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिए, पीसी में डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है, और अच्छे तरीके से देख लीजिए। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा। वैसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए जॉब से रिलेटेड या फिर बिहार गवर्नमेंट से रिलेटेड या फिर बिहार Government Scheme से रिलेटेड आप हमारे साथ जुड़े रहिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और लाइक ज़रूर से कीजिए। आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।